हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Class 12 की Political science की book 2। इसका chapter है फर्स्ट, राष्ट्र निर्माण की चुनौतियाँ। इस chapter से हम 2 नंबर के, 4 नंबर के, 6 नंबर के जो most important question है इसको डिस्कस करेंगे। देखिए ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते, लिमिटेड 3-4 क्वेश्चन बनते हैं, उसी में से आपके पेपर में कोई ना कोई क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। सारे क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे कराने वाला हूँ। और chapter की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है ना तो आप पहले chapter की वीडियो को देखो, सारे chapter आपको अच्छे तरीके से देखने हैं, chapter को समझना है, उसके बाद Important Question देखोगे तो आपको और ज़्यादा फायदा होगा। और ये जो एमसीक्यू क्वेश्चन आपको देखने होंगे तो मैंने लाइव क्लास में कराए थे, आप लाइव क्लास वाले ऑप्शन में जाके यूट्यूब पे जाके आप लाइव क्लासेस को भी देख सकते हो, वहाँ पे सारे एमसीक्यू क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हमने करा दिए हैं पहले से। नोट्स जो आप देख रहे हैं, ये जो वीडियो में Important Question डिस्कस कर रहा हूँ, ये क्वेश्चन प्लस में और खूब सारे क्वेश्चन आपको हमारी वेबसाइट में फ्री में अवेलेबल हैं। गूगल पे जाके Eklavya study point dot com search करना है, उसके बाद Class 12 में जाना है, ठीक है। इसके बाद आपको अपने सब्जेक्ट में जाना है, सब्जेक्ट में जाने के बाद आपके सामने टेबल आएगी, यहाँ पे आपको चैप्टर वाइज Important Question मिलेंगे, ठीक है। ये सॉरी, यहाँ पे आपको चैप्टर वाइज थ्योरी नोट्स मिल जाएंगे, यहाँ पे एमसीक्यू मिल जाएंगे और यहाँ पे मिलेंगे आपको short question और long questions. तो आप यहाँ से देख सकते हैं Important Question, ठीक है। और आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं सेकंड बुक। सेकंड बुक के अगर आपके मिड टर्म की बात करें तो मिड टर्म में आपके सेकंड बुक से 2 chapter आने वाले हैं, ठीक है। और ये जो वीडियो है ना आपके मिड टर्म में भी काम आएगी, आपके प्री बोर्ड में भी काम आएगी और बोर्ड एग्जाम में भी काम आएगी, क्योंकि क्वेश्चन यही बनते हैं आपके, इससे ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से नहीं बनेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है, ध्यान से देखिए। प्रश्न है कि आज़ादी के बाद किन दो बातों पर सबकी सहमति थी, यानी ऐसी कौन सी दो बातें थी जिस पे लगभग लगभग सभी सहमत थे, ठीक है, ये बताना है। तो इसका सबसे पहला पॉइंट है कि देखिए क्या था कि शासन जो है लोकतांत्रिक सरकार के द्वारा चलाया जाएगा, इस बात से सभी सहमत थे, और सरकार जो है वो सभी के भले के लिए काम करेगी। देखिए जब हमारा देश आज़ाद नहीं हुआ था ना, उस समय से हमारे जो नेता थे वो ये मान के चल रहे थे कि जब भी देश आज़ाद होगा तो हम अपने यहाँ पे जो शासन व्यवस्था अपनाएंगे वो लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को अपनाएंगे, यानी कि लोकतंत्र को अपनाएंगे, ठीक है। सेकंड क्या था कि सभी के भले के लिए काम करने का मतलब क्या है, समाज का चाहे कोई भी तबका हो, कोई भी तबका, ठीक है, सभी के लिए सरकार काम करेगी, सबके विकास के लिए काम करेगी, ये था पहला क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन है कि बताइए राष्ट्र निर्माण की प्रमुख 3 चुनौतियां कौन सी थी, या फिर जो आपका chapter का नाम है challenges of nation building, यानी कि जो कौन से वो 3 चैलेंज थे, ठीक है, जो कि राष्ट्र के निर्माण के समय में यानी नेशन बिल्डिंग के समय में इंपॉर्टेंट थे, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो इसमें क्या था, 3 हमारे जो महत्वपूर्ण पॉइंट है ये हमें पता होना चाहिए। इसमें सबसे पहला पॉइंट जो है वो है एकता के सूत्र में बांधना, यानी कि देखिए भारत एक विशाल आबादी वाला देश है, भारत में बहुत ज़्यादा विविधता है, यहाँ पे अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं, अलग-अलग जातियों में बटे हुए लोग हैं, उनका सामाजिक, सांस्कृतिक अगर हम कल्चर वगैरह देखें तो वो आपको देखने को अलग मिलेगा। लैंग्वेज अलग है, भारत में अलग अलग भाषाओं को बोला जाता है, ठीक है? अलग अलग विचारधाराओं वाले लोग हैं। इतनी सारी विविधता होने के कारण कुछ लोगों को ऐसा लग रहा था कि भारत एकजुट नहीं रह पाएगा, ठीक है? कुछ को ऐसा लग रहा था, लेकिन ऐसे में सरकार के सामने सबसे बड़ी चुनौती यही थी कि एकता के सूत्र में पूरे भारत को बांध के रखना, ठीक है? सेकंड चुनौती थी लोकतंत्र स्थापित करना। हालांकि हमने पहले से ये डिसाइड किया हुआ था कि देश आज़ाद होगा तो हम लोकतांत्रिक सरकार को चलाएंगे, लेकिन फिर भी लोकतंत्र को स्थापित कर पाना कोई आसान काम नहीं था, ये भी एक चैलेंज था। तीसरा जो था वो था पूरे समाज का भला करना। पूरे समाज का मतलब क्या है? समाज के हर तबके, चाहे वो किसी भी जाति से हो, किसी भी धर्म से हो, ठीक है, कोई भी उसकी विचारधारा हो, किसी भी जगह पे रहने वाला व्यक्ति हो, भारत का नागरिक है, तो सबके लिए सरकार को क्या करना था, सबकी भलाई के लिए सरकार को काम करना था। ये इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये ज़्यादातर पेपर में आपसे पूछ लिया जाता है कि बताइए द्विराष्ट्र सिद्धांत जो है, यानी कि जो टू नेशन थ्योरी थी, द्विराष्ट्र सिद्धांत या दो राष्ट्र सिद्धांत कह लो, इसका क्या अभिप्राय है, इससे क्या अर्थ है, इसका क्या मतलब है। तो दो राष्ट्र सिद्धांत का मतलब क्या है? जो इंडिया यानी जो ब्रिटिश इंडिया था, अंग्रेज जिसको इंडिया कहते थे, इसमें दो, ये जो कॉन्सेप्ट है टू नेशन थ्योरी का, ये कहता है कि इंडिया जो है वो दो कौमों का देश है, ठीक है। एक तरफ है हिंदू और एक एक तरफ है मुस्लिम, यानी ठीक है, भारत को इन्होंने दो कौमों का देश बता दिया, एक हिंदू और एक मुस्लिम। और मुस्लिमों ने क्या डिमांड करी कि उनके लिए एक अलग राष्ट्र बना दिया जाए, वो हिंदुओं के साथ भारत में नहीं रहना चाहते हैं। तो ये थी टू नेशन थ्योरी, ठीक है। जिन्ना और बाकी जो पाकिस्तान समर्थक थे वो सब इसको मांग रहे थे, इसकी डिमांड कर रहे थे। लेकिन जो कांग्रेस थी या जो भारत के नेता थे वो नहीं चाहते थे कि देश के दो टुकड़े हों, वो चाहते थे कि सभी साथ रहें। तो ये सिद्धांत आया था, ठीक है। इसको एक बार मैं इरेज करता हूँ और फिर आपको समझाता हूँ, ध्यान से देखिए। देखिए हुआ क्या था, जो टू नेशन थ्योरी है आज़ादी से पहले जो मुस्लिम लीग थी, ठीक है, इसके द्वारा दिया गया था, मुस्लिम लीग के द्वारा ये सिद्धांत दिया गया था। इसके तहत इंडिया को इन्होंने दो कौमों का देश बता दिया था, एक हिंदू और एक मुस्लिम। इसमें इन्होंने कहा था कि मुसलमानों के लिए इनको क्या चाहिए, अलग से एक देश चाहिए, ठीक है, अलग से इन्होंने मांग कर दी थी, कांग्रेस ने इसका विरोध किया था। तो ये है टू नेशन थ्योरी, इंपॉर्टेंट है, याद रखना, पेपर में आ जाता है क्वेश्चन यहाँ से। अगला प्रश्न देखिए, भारत के विभाजन के प्रमुख कारण बताइए। देश का जो बंटवारा हुआ था, भारत का जो बंटवारा हुआ था, उसके प्रमुख कारण क्या है? सबसे पहला पॉइंट है आपका, देखो अंग्रेजों की फूट डालो शासन करो की नीति के कारण भारत का विभाजन हुआ, क्योंकि अंग्रेज समझ चुके थे कि अब भारत में ज़्यादा समय नहीं रह सकते, वो देश में बार बार विरोध प्रदर्शन हो रहा था। ऐसे में उन्होंने क्या करा, जाते जाते भी कहीं ना कहीं फूट डाल दी, ठीक है, लड़वा दिया, और इस तरीके से कहीं ना कहीं और हिंदू और मुस्लिमों में इन्होंने फूट डलवाई, ठीक है, और इस तरीके से क्या हुआ, देश का विभाजन हुआ।
फिर मुस्लिम लीग की मांग, मुस्लिम लीग जो थी वो देश आज़ाद होने से पहले ही ये मान चुकी थी कि हमें अपना अलग देश चाहिए, ठीक है, हमें आज़ादी के बाद इनके साथ रहना ही नहीं है, इन्होंने पहले ही डिसाइड कर लिया था। और इसके लिए फिर डायरेक्ट एक्शन डे वगैरह हुआ जिसमें इन्होंने हिंदुओं का कत्लेआम शुरू कर दिया, ठीक है, बहुत हिंसा हुई। इसके कारण क्या हुआ, लास्ट में यही लगा कि अब एक यही चारा बच रहा है कि अलग अलग देश कर दिए जाएं, बांट दिया जाए, ठीक है, तो ये हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है कि पाकिस्तान निर्माण की मांग, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है क्योंकि बंटवारा जो था वो मेन यही तो था, पाकिस्तान की इनको डिमांड थी, पाकिस्तान इनको चाहिए था। इसके कारण क्या हुआ, देश का बंटवारा हो गया। फिर हिंदू मुस्लिम संघर्ष, अब क्या था भाई, मुस्लिमों ने जो डायरेक्ट एक्शन डे अपनाया था उसके तहत क्या हुआ था, बंगाल में और कई जगह पे हिंदुओं को मारना काटना शुरू कर दिया, उसकी वजह से कई जगह पे हिंदू मुस्लिम दंगे हो गए थे, संघर्ष हो गया था। ये भी एक रीज़न बना, एक कारण बना, हम ये कह सकते हैं। और तात्कालिक कारण कई सारे हो सकते हैं। तो ये कुछ कारण है जो हमें बताने थे। अगला प्रश्न है कि बताइए instrument of accession, instrument of accession जो है इसका क्या अर्थ है, इसका क्या मतलब है। तो देखिए आपको पता है हमारे देश में, भारत में छोटी बड़ी कई रियासतें थी। अब इन रियासतों पे राजाओं का शासन होता था। जब राजाओं का शासन था तो अब देश आज़ाद हो जाएगा तो कुछ राजा ऐसे भी हो सकते हैं जो कहें कि नहीं भाई हम तो भारतीय संघ में शामिल नहीं होना चाहते, हम तो अपनी रियासत को अपने अकॉर्डिंग चलाएंगे। तो ऐसे में समस्या आ रही थी कहीं ना कहीं देश आज़ाद तो हो गया, ठीक है, देश का बंटवारा भी हो गया, लेकिन अब देश के सामने समस्या ये आ रही है कि इन रियासतों का क्या करें। तो इनको एकजुट करने के लिए वल्लभ भाई पटेल ने क्या किया, ठीक है, वल्लभ भाई पटेल ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उन्होंने क्या करा, इन राजाओं को मनाया, इन राजाओं को कन्विंस किया कि आप भारतीय संघ में शामिल हो जाइए। उसके लिए जो सहमति पत्र होता था जिसपे सिग्नेचर करके वो शामिल होते थे, उसी को इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन कहा जाता था, ठीक है। तो चलिए इसको देख लेते हैं। इंस्ट्रूमेंट एक्सेशन जो है एक सहमति पत्र था। इस पे हस्ताक्षर का मतलब क्या होता था कि रजवाड़े जो हैं वो भारतीय संघ का अंग बनने के लिए सहमत है। यानी कि जब किस कोई राजा, ठीक है, जिसकी कोई रियासत हो, अगर वो इस सहमति पत्र पे हस्ताक्षर कर देता था, उसका मतलब ये होता था कि वो भारतीय संघ में शामिल हो चुका है। तो ये चीजें थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है कि आजादी के बाद लोकतंत्र को स्थापित करने के लिए सरकार ने कौन से कदम उठाए, ठीक है, लोकतंत्र को स्थापित करने के लिए सरकार ने कौन से कदम उठाए। अब देखो सबसे पहला कदम था कि सरकार ने सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार प्रणाली को भारत में अपनाया था। अब ये सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार प्रणाली होती क्या है, इसके तहत क्या था कि हमारे देश में ये प्रणाली लागू की गई कि सभी को मतदान करने का यानी वोट देने का अधिकार है, इसी को सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहा जाता है। उस समय में मतदान की जो आयु थी वो 21 वर्ष थी, ठीक है। आज के समय में 18 वर्ष का व्यक्ति मतदान करता है, लेकिन अगर उस समय की बात करें तो उस समय में 21 वर्ष का व्यक्ति मतदान करता था, ठीक है। एक तो ये हो गया। दूसरा पॉइंट, इसमें पुरुष और महिला दोनों को मतदान का अधिकार था, चाहे वो किसी भी धर्म, किसी भी जाति, किसी भी रंग रूप, किसी भी कल्चर का हो, ठीक है, कोई भी उसकी लैंग्वेज हो, सबको मतदान का अधिकार था। इसी को सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहा जाता है। हालाँकि हमने ये प्रणाली अपनाई थी ना, इसका काफ़ी लोगों ने विरोध भी किया था, खासकर जो पश्चिमी देश थे। पश्चिमी देशों में बहुत सारे देश ऐसे थे जहाँ पे महिलाओं को वोटिंग का अधिकार नहीं था, बहुत बाद में जाके वोटिंग का अधिकार मिला है। लेकिन जब हमारा देश आज़ाद हुआ, हमने तुरंत ही वोटिंग का अधिकार सबको दे दिया, ठीक है। सेकंड पॉइंट देखिए, बहुदलीय शासन प्रणाली। भारत में मल्टी पार्टी सिस्टम कह लो या बहुदलीय शासन प्रणाली कह लो, हमारे यहाँ पे बहुत सारी पार्टियाँ हैं। बहु मतलब बहुत सारी, दलीय मतलब दल यानी पार्टियाँ। हमारे यहाँ पे बहुत सारी पार्टियाँ हैं। कोई भी व्यक्ति चाहे तो वो अपनी राजनीतिक पार्टी बना सकता है। सभी को राजनीतिक पार्टी बनाने का अधिकार है, सभी को चुनाव लड़ने का अधिकार है। ये सिस्टम अपनाया तो इससे कह सकते हैं कि हमारी सरकार ने लोकतंत्र को कायम करने के लिए ये निम्न कदम उठाए थे, ठीक है। सिंपल है बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला प्रश्न है कि बताइए भारत जो है उसका जो विभाजन हुआ था उसके क्या परिणाम हुए थे, इसके परिणाम बताने हैं। तो देखिए, जनसंख्या का स्थानांतरण हुआ, क्योंकि विभाजन हो गया तो भाई कुछ लोग पाकिस्तान की तरफ गए तो कुछ पाकिस्तान से भारत की तरफ आए, यानी जो जनसंख्या थी वो एक जगह से दूसरी जगह गई, ठीक है। फिर अल्पसंख्यकों की समस्या, अब देखो बॉर्डर है, मान लीजिए यहाँ पे पाकिस्तान है, ठीक है, यहाँ पे इंडिया है। अब पाकिस्तान में ये थोड़ी है कि सारे मुस्लिम ही रहते हैं, वहाँ पे बहुत सारे हिंदू भी थे, सिख भी थे। ऐसे ही जो हिंदुस्तान वाला एरिया था वहाँ पे सारे हिंदू थोड़ी रहते थे, वहाँ पे मुस्लिम भी रहते थे। तो अब ये जो अल्पसंख्यक वाली समस्या थी, ये समस्या बन के आई, कई बार तो दंगे होने शुरू हो गए थे इनके ऊपर। फिर क्या हुआ, महिलाओं को शोषण हुआ। देखो हुआ क्या था, ये अल्पसंख्यक वाला बताऊं, पाकिस्तान में जो मुस्लिम थे उन्होंने हिंदुओं को वहां से मारना भगाना शुरू कर दिया। जब यहाँ के हिंदुओं को पता लगा कि भाई पाकिस्तान वाले ऐसा बर्ताव कर रहे हैं, तो यहाँ के फिर लोगों ने क्या करा, मुस्लिमों को मारना शुरू कर दिया। तो इस तरीके से लड़ाई हो गई थी। महिलाओं का शोषण, महिलाओं का शोषण हुआ, जबरन उनको आ, उनके साथ बलात्कार तक हुआ, ठीक है, उनको मार दिया गया। कुछ लोगों ने तो खुद अपने घर की इज्जत बचाने के लिए ही अपनी लड़की को अपने हाथों से ही मार दिया, ये सब हुआ। संपत्ति का बंटवारा हुआ, ठीक है, और मजबूरन लोगों को जो रिफ्यूजी कैंप होते हैं, जिसको शरणार्थी शिविर कहते हैं, मजबूरन लोगों को शरणार्थी शिविर में भी रहना पड़ा, ठीक है। और वो भी कितने कितने समय, एक साल, दो साल, तीन साल, कभी कभी तो उससे भी ज़्यादा समय तक उनको मजबूरन वहां पे रहना पड़ा। तो ये समस्या थी। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, ये कई बार पेपर में आता है आपके, कि बताइए कांग्रेस का जो नागपुर अधिवेशन था ये कब हुआ था? तो सन 1920 में, ठीक है, सन 1920 में कांग्रेस का जो नागपुर अधिवेशन था ये हुआ था, ठीक है। और इसमें क्या बात हुई थी, इसमें ये मान लिया गया था कि राज्यों का पुनर्गठन जो है भाषा के आधार पे होगा, ठीक है। अब सोचो कब की बात है, ये बात है 1920 की। देश आजाद हुआ है क्या उस समय में? नहीं हुआ। 1920 में ये सम्मेलन हुआ था, ठीक है, ये अधिवेशन हुआ था। उस समय ये डिसाइड कर लिया गया था कि जब भी हमारा देश आजाद होगा, जब भी, ठीक है, 10 साल बाद, 20 साल बाद, 30 साल बाद, क्योंकि पता थोड़ी था कब होगा, ये डिसाइड था जब भी अपना देश आज़ाद होगा तो हम राज्यों का पुनर्गठन करेंगे और किस आधार पे करेंगे, भाषा के आधार पे, क्योंकि भारत में अलग अलग भाषाओं को बोला जाता है तो उन भाषाओं के आधार पे राज्यों को बना दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यों का पुनर्गठन जो है वो किस प्रकार से हुआ था, इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए। देखिए अभी तो हमने क्या सुना, 1920 में नागपुर अधिवेशन हुआ, वहां पे डिसाइड हो चुका है कि जब भी देश अपना आजाद होगा तो राज्यों का पुनर्गठन कर देंगे, लेकिन भाषा के आधार पर कर देंगे। इतना क्लियर है। अब आगे हुआ क्या समस्या, ये देखियो, आजादी और बंटवारे के बाद जो परिस्थितियां बदल गई, क्योंकि हमको ये तो पता था कि कभी ना कभी तो देश आजाद होगा, पर ये थोड़ी पता था देश के दो टुकड़े हो जाएंगे, ये समस्या थी। लेकिन जब आजादी हुई और देश का बंटवारा हुआ तो कहीं ना कहीं स्थिति जो थी वो बदल चुकी थी। अब जो नेता जो थे उनको चिंता हो रही थी, उनको डर लग रहा था कि अगर भाषा के आधार पे प्रांत बना दिए तो अव्यवस्था फैल जाएगी, देश टूट सकता है, यानी कि देश की अखंडता को खतरा हो सकता है। तो उसके बाद क्या हुआ, बहुत भारी विरोध प्रदर्शन होने लगा। आंध्र प्रदेश मद्रास वाला जो प्रांत था आपने देखा होगा, वहाँ पे आंदोलन शुरू हो गया था, ठीक है, वो काफ़ी आंदोलन चला, बाद में फिर उग्र हो गया क्योंकि पोटी श्री रामुलु जो थे उनकी डेथ हो गई थी, मृत्यु हो गई थी, उसके बाद वो आंदोलन उग्र हो गया था। तो इसके कारण मजबूरन नेहरू ने ये फैसला करा कि ठीक है हम आंध्र प्रदेश नाम से अलग राज्य बना देंगे। डिसाइड हो गया कि ठीक है बना देंगे, लेकिन डर क्या था, डर ये था कि चलो आंध्र प्रदेश बना देते हैं, कल को भाई फिर दूसरी भाषा वाले बोलेंगे हमारा बनाओ, फिर दूसरी वो बोलेंगे हमारा बनाओ, ऐसे करेंगे तो देश में कोई एक या दो भाषा थोड़ी बोली जाती है, इतनी सारी भाषाएं हमारे देश में बोलते हैं। तो ऐसे में समस्या थी, डर था कहीं ना कहीं नुकसान होने का। नेक्स्ट है कि विभाजन के दौरान कौन सी समस्या आई। जब देश का विभाजन हुआ, बंटवारा हुआ, तो क्या समस्या आई? तो समस्या ये आई कि मुस्लिम जो थे वो पूरे देश में, ठीक है, पूरे देश में थे, पूरे भारत में मुस्लिम रहते थे अलग अलग जगहों पे, तो पूरे देश को थोड़ी बांटा जा सकता था। ऐसे में ये डिसाइड हुआ कि दो इलाके ऐसे थे जहां पे मुस्लिम जो थे वो संख्या में काफी ज्यादा थे, बहुसंख्यक थे। तो दोनों इलाके जो थे वो अलग अलग जगह पे थे, एक पूर्व में था, एक पश्चिम में था। अब ऐसे में इन दोनों जगहों को जोड़ पाना पॉसिबल नहीं था, ठीक है। और सभी मुस्लिम पाकिस्तान जाने को तैयार भी नहीं थे कि सभी मतलब नहीं जा रहे थे। पंजाब और बंगाल के कुछ इलाके जहाँ पे मुस्लिम ज़्यादा थे वहाँ पे समस्या होने लगी, वहाँ दंगे वगैरह होने लगे थे, ठीक है। और फिर ये समस्या आई कि इनको कैसे बांटा जाए, तो ये डिसाइड हुआ कि इसको हम जिले के आधार पे यानी डिस्ट्रिक्ट के आधार पे भी हम पंजाब और बंगाल को बांट सकते हैं। अल्पसंख्यकों की समस्या आने लगी और कई बार तो ये समस्या आई कि उनको मोहलत दे दी गई थी कि चंद घंटे के अंदर देश खाली कर दो और यहाँ से चले जाओ। तो ये सारी की सारी समस्या आई थी, आप पेपर में इसको लिख सकते हो, ठीक है, एक्सप्लेन कर सकते हो। नेक्स्ट है कि राज्य पुनर्गठन आयोग जो है इसकी स्थापना कब की गई थी और क्यों की गई थी। सिंपल है, देखिए राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ तिरपन में बना था। क्यों बना था भाई? ये इसलिए बनाया गया था ताकि राज्यों का सीमांकन के मामले जो हैं, कैसे राज्यों को भाषा के आधार पर बनाया जाए, कैसे उसका सीमांकन किया जाए, इन सारे कामों को देखने के लिए ये आयोग बनाया गया था, ठीक है, राज्यों को पुनर्गठन करने के लिए।
इसने क्या करा, अपनी एक रिपोर्ट दी और अपनी रिपोर्ट में इसने स्वीकार कर लिया था कि राज्यों का जो सीमाओं का निर्धारण होगा ना, वो वहाँ पे बोले जाने वाली भाषा के आधार पे होगा। इन्होंने सर्वे वगैरह करा, इन्होंने बोला ठीक है कर देते हैं, तो ये इसने डिसाइड हो गया था। तो पुनर्गठन आयोग वाला क्वेश्चन आता है, कई बार ये क्वेश्चन आ जाता है, बताइए राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब आया था? तो यह अधिनियम जो है 1956 में आया था, ठीक है, उसकी रिपोर्ट पे ही आया था। राज्य पुनर्गठन आयोग की जब रिपोर्ट आई थी उसके बाद ये आया था, ये मतलब अधिनियम पास किया गया और इस अधिनियम के आधार पे चौदह राज्य बना दिए गए थे उस समय में, ठीक है, और छह केंद्र शासित प्रदेश बना दिए गए थे। तो ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, हो सकता है आपके पेपर में पूछ लिया जाए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि बताइए हैदराबाद जो है उसकी जो रियासत है वो भारतीय संघ में उसका विलय कैसे हुआ? तो हैदराबाद के जो राजा थे इनको निजाम कहा जाता था, शासक जो थे वहाँ के सबसे अमीर लोगों में इनका नाम होता था। अब ये क्या थे, ये भारत में शामिल नहीं होना चाह रहे थे, ठीक है, ये भारत में नहीं शामिल होना चाहते थे। और निजाम और उनके जो सैनिक थे, जो रजाकार थे, जो उनके गुंडे थे, वो खासकर किसानों और महिलाओं के साथ बहुत गलत करते थे, उनका शोषण करते थे, उनके साथ मारपीट करते थे। तो किसान और महिलाएं जो थी काफ़ी परेशान थी, उन्होंने क्या करा, निजाम के खिलाफ आंदोलन कर दिया। अब जब निजाम को पता लगा उसके खिलाफ लोगों ने आंदोलन कर दिया, तो उसने आंदोलन को कुचलने के लिए अपने गुंडे जो थे, जो उसके रजाकार थे, उसको भेज दिया। रजाकार जो थे बहुत सांप्रदायिक थे, क्योंकि ये मुस्लिम होते थे। ये खासकर जो गैर मुसलमान है, यानी कि जो मुस्लिम नहीं है, गैर मुस्लिम मतलब जो हिंदू हो गए, सिख हो गए, वो सब गैर मुस्लिम है, उनको खासकर ये टारगेट बनाते थे, निशाना बनाते थे, उनसे मारपीट करते थे। इन्होंने लूटपाट मचानी शुरू कर दी, क्या जैसे कि इनकी कबीलियाई जो इनकी संस्कृति है उस हिसाब से इन्होंने करना शुरू कर दिया, हत्या, बलात्कार, ये सारे काम शुरू कर दिए। तो भारत की सरकार ने क्या करा, वहाँ की जनता की सुरक्षा के लिए सेना को भेजा, और फिर जब सेना वहाँ पे गई तो फिर सेना ने इनको चुन चुन कर, भगा भगा कर, ठीक है, इनका इलाज किया। ऐसे में लास्ट में यही ऑप्शन बचा कि निजाम ने आत्मसमर्पण कर दिया और हैदराबाद की जो रियासत थी वो भारतीय संघ में विलय हो गया, ठीक है, ये था। एक क्वेश्चन ये भी आ जाता है कभी कभी कि बताइए मणिपुर की जो रियासत थी वो भारत में कैसे मिली? तो मणिपुर के राजा थे बोध बोधचंद्र सिंह महाराजा, ठीक है, इनको भारत के साथ सहम, आ, मिला लिया गया था, सहमति पत्र जो है इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, उस पर सिग्नेचर करा लिए गए थे और इनको कह दिया गया था कि तुम्हें स्वायत्तता जो है तुम्हारे राज्य की वो तो तुम्हें चलो मिलती रहेगी, ठीक है, रिलैक्स रहो, भारत में शामिल हो जाओ। अब ये सब हो गया। मणिपुर भारत का एक ऐसा राज्य है, पहला राज्य है जहां पे सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का प्रयोग करके जून 1948 में चुनाव कराया गया था। ये क्वेश्चन आपके पेपर में आ सकता है, सिंपल है पर आ सकता है। अब क्या हुआ, राजा ने सिग्नेचर कर दिया, भारतीय संघ में शामिल हो गए, लेकिन ठीक है, लेकिन कांग्रेस चाहती थी वहाँ की कि मणिपुर भारत में शामिल हो जाए, लेकिन जो वहाँ की जनता थी और राजा के कुछ सपोर्टर थे वो नहीं चाहते थे कि मणिपुर जो है भारत में मिले। ठीक है, मणिपुर का मिल विलय जरूर हो गया है, लेकिन आज के समय में भी हम देखें तो वहाँ की जनता जो है खुश नहीं है वो भारत के संघ में, भारतीय संघ में विलय से। ठीक है, वो नहीं चाहते थे मतलब भारत में उनको शामिल किया जाए। तो यहाँ पे अपना ये जो chapter है इसके सारे most important question जो बनते हैं वो सारे मैंने आपको बता दिए हैं। TELEGRAM GROUP में जरूर जुड़ें, class 12 E S P new group अपना टेलीग्राम पे ग्रुप है, इसको ज्वाइन कीजिए और यहाँ पे आपको सारी जो इंपॉर्टेंट पीडीएफ वगैरह है वो मिल जाएगी। ठीक है, और आप मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, अगर आपको कुछ पूछना हो तो मैं दो चार दिन पाँच दिन में रिप्लाई करता हूँ, पर मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा। मेरा नाम सत्येंद्र प्रताप है और आप मुझे इस नाम से सर्च कर सकते हैं। ठीक है, इंस्टाग्राम पे मेरा नाम Eklavya study point है, इस नाम से आप मुझे सर्च कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।